जहिन क्लास मेरा नाम पुरसत्तम कुमार है और मैं आपको क्या पढ़ाऊँगा कला ठीक है कला किस से रिलेटेड मैं आपको वो कढ़ाऊँगा जो UPTGT में PGT में DSSB KVS NBS और जितनी सारी कख्षा जितनी सारी कख्षाओं में जितनी सारी कॉंपटिशन में क्या आता है कला ह ह कला आता है वो सबका इस बोड़ पे पढ़ाएं होगी ठीक है चलो शुरू करते हैं कला से रिलेटेड कोई भी इंगजाम होगा इस बोड़ परढ़ाएं जैगा चलो शुरू करते हैं अभी तक हमने अभी पाशान काल उसके बाद मद्य पाशान काल दूसरा क्या है मद्य पाशान काल मद्य पाशान काल ठीक है जी मद्य पाशान काल हो गया और तीसरा क्या है नौ पाशान काल क्या है नौ पाशान काल ठीक है जी ये तीन भागों में क्या पटा है प्रगतिहासिक काल अब ये पूरा पाशान काल को मैंने पढ़ा दिया था इसके पिछले वीडियो में ठीक है जी इसके पिछले वीडियो में मैंने पूरा पाशान काल आपको पढ़ा दिया है आज हम पढ़ेंगे मद्य पाशान काल ठीक है एक बार पढ़ेंगे पूरा क्लियर होगा ठीक है जी मद्य पाशान क ठीक है अब यहां से आयो कोश्चन पूछेगा कि मद्य पाशाण काल का समय क्या है क्या पूछेगा इसका क्या पूछेगा समय पूछेगा तो समय क्या बताएंगे मद्य पाशाण काल का समय है 25,000 BC से लेके 10,000 BC तो लिख देंगे यहां पे 25,000 BC से लेके कहा तक 25,000 BC से 25,000 BC से कितना 10,000 BC 10,000 BC ठीक है BC का मतलब होता है before Christ BC का मतलब क्या होता है before Christ हिंदी में क्या बोलेंगे इसा पूरू क्या बोलेंगे इसा पूरू BC का मतलब before Christ इसका मतलब before Christ का मतलब इसा पूरू ठीक है यह आप जान गए कि मद्य पाशाण काल का समय जो है 25,000 BC से 10,000 BC अब कुश्चन देखो, कुश्चन आएगा, कुश्चन अभी UPTGT के, UPTGT के 2021 में आया था 2021 में एक क्वेस्चन आया था, क्या क्वेस्चन आया था? कि भारत में मद्य पाशान काल का dash तक माना जाता है क्या आया था भारत में कुश्चन आया था भारत में, भारत में, भारत में, मद्य पाशाण काल का, क्या दैश, दैस तक माना जाता है, यहां पे डैस लिखती आ था, माना जाता है, माना जाता है, ठीक है, माना जाता है, यहां से माना जाता है, यहां पे लिखतो, माना जाता है, ठीक है जी? कुश्चन आया था कि भारत में मद्य पाशान काल का डैश माना जाता है अब देखना ध्यान से देखना क्या आया था आप्शन में आप्शन ए में आया था दो हजार इसा पुरू क्या आया था दो हजार इसा पुरू और B आया था, चार हजार इसा पुरू, क्या आया था, चार हजार इसा पुरू, और C आया था, क्या आया था, छे हजार इसा पुरू, क्या था, छे हजार इसा पुरू, और D आया था, एक हजार इसा पुरू, देखो, अब ये question आ गया, माल लो आप से ये question आ गया, और आया है ठिखे ठिके थोजारीरिकिस में अब यहांपे लड़के क्या गलती करते हैं कि वह देखते हैं क्या देखते हैं कि पचीस हजार से दस हजारर इसमें तो कोई option ही नहीं है दू-जार-चार अजार Smartly काम करना यहाँ पे कैसे Smartly काम करना यह नहीं करना है कि हम question छोड़के आगए और हमने कहा कि नहीं यह तो समय नहीं दिया नहीं जी 25,000 BC से 10,000 BC आया इसके नज़्दीक देखो इसके नज़्दीक देखो भाई कि कहां पे आया है कौन आया है तो 2000, 4000, 6000 और 1000 सबसे नज़्दी कौन है 6000 है बाई सबसे नज़्दीक 6000 है तो C पे टिक मराएंगे यहाँ पे 6000 माना जाता है और आयोग ने किसी को सही माना है और कई लोग, हमारे कई लोग मित रहें वो 1000 के जगाए पे यह 1000 था ना, इसको उन्होंने पढ़ लिया 10,000 तो D मार के आग कला के सब्जेक्ट में TGT, PGT, UP का इसमें दिक्कत यही है कि लोग गलत बढ़ किया जाते हैं या स्मार्टली काम नहीं करते हैं ठीक है पता नहीं, क्या क्या लोग यहाँ पे पढ़ा देंगे आपको 25,000 से 10,000 के बीज़े में क्या क्या पढ़ा देंगे भाई ये, ये एकदम एकोरेट आंसर है एकोरेट आंसर तो है लेकिन यहाँ पे स्मार्टली काम करके आना है नहीं आओगे, फस जाओगे नमबर एक चला जाएगा एक एक नमबर किम्ती है सब तियारी करेंगे ये सब्जक्ट इतना आसान है इतना आसान है कि मैं पता नहीं सकता तुम फील करोगे छे महिना इसको टाइम दो और छे महिना के बाद आप देखोगे कि आपका तैयारी 60% हो गया 60-70% हो गया उसके बाद आपको थोड़ा और महनत करना है क्योंकि एक दो नमबर की fight होती है एक नमबर पे line लग जाती है waiting list होगे ठीक है यहीं है यहीं इस subject की खासियत है और यहीं इस subject की drop है ठीक है तैयारी सब करेंगे थोड़ा सा extra तैयारी करना और smartly काम करना आ जाओगे इसमे 6,000 इसा पुर्वर इसा पुर्वर लिखती है ठीक है और यह एक हजार यहां पे ध्यान रखना है तस जार नहीं एक हजार है कहने का मतलब होता है कि जो सबसे नजदीक है उसमी को सही करेंगे दिमाग ज़्यादा नहीं लगाना कि कोई answer ही नहीं है 25 से 10,000 में नहीं आपको स्मार्टली काम करना है ठीक है यह क्लियर हो गया अब और चीज़ सिखाते हैं मद्य पाशान काल का मद्य पाशान काल का समय आपको मैंने यह बता दिया इस पे आप सूट अप रहेंगे एकदम स्टेंड रहेंगें ठीक है अब मैं मद्य पाशान काल के बारे में कुछ और बताता हूँ ठीक है पहले लिखवाता हूँ उसके बाद आपको बताता हूँ चलो मद्य पाशान काल मद्य पाशान काल किसी काल विसेश का संकेत नहीं करता है मद्य पाशान काल मद्य पाशान काल रहा है कि मत्य पाशाण काल किसी काल विषेज का संकेट नहीं करता है, तो फिर क्या करता है ये? अब बताऊँगा मैं, किसी काल विषेज का संकेट नहीं करता है, अपितो पुर्व पाशान काल के बरबर जीवन क्या है बरबर जीवन और वा नो प्रस्तर योग अपितो पुर्व पाशान काल के बरबर जीवन वा नो प्रस्तर योग के सब्य जीवन के संधी काल का समय है अब इसको ध्यान से समझना एक बार में याद होगा एक बार में आपको याद होगा ठीक है देखो क्या होता है कि मद्धपाशान काल को कभी कई लोग क्या बोलते हैं कि संधी काल का समय है क्यों है बता रहूं देखो किसी काल भी से इसका संकेत नहीं करता है कौन? मद्यपाशान काल मद्यपाशान किसी काल भी से इसका संकेत नहीं करता है किसी काल भी से इसको नहीं पताता अपे तो पुरो पाशान काल के बरबर जीवन जो पूरा पाशान काल काल है न उसी को पूरो पाशानकाल भी बोल सकते हैं ठीक है पूरा पाशानकाल मद्य पाशानकाल और नो पाशानकाल तो पूरा पाशानकाल में आप जानते थे कि कैसा जीवन था बरबर जीवन था ठीक है खाना बदोस जीवन था ठीक है वो नो प्रस्तर यूग जो नौ पाशान काल का है उस यूग के नौ पाशान काल में लोग सब भे हो गए थे वो मैं आगे पढ़ाऊंगा जब मद्य पाशान काल के बाद में अब नया चेप्टर जो आएगा वो नौ पाशान काल के बारे में पूरा पाशान काल और नौ पाशान काल के मद्ध जो संधी कराता है जो दोनों के बीच का काल है उसको मद्ध पाशान काल है अरे भई मद्ध तो नाम है ही है तो आप इसको ऐसे रिलेट करके पढ़ेंगे क्वेश्चन यहां से आता है इस चीज को पढ़ाने का परपस क्या है कि क्वेश्चन पूछ देता है कि संधी काल का समय कौन सा है संधी काल का समय कौन सा काल है तो आप बोलेंगे मद्ध पाशान काल क्यों है लॉजिक बता दिया हूँ पूरा पाशाणकाल और नौ पाशाणकाल के बीच के समय का जो दोनों को जोडता है संधी कराता है वो क्या हो गया मद्य पाशाणकाल गोड़ इट चलो अब तीसरा चीज़ बताता हूँ अब कोश्चन आएगा कि मद्य पाशाणकाल का मुख्य विसेशता क्या है क्या पूछेगा मुख्य विसेशता क्या है यह कोश्चन बार बार आया है जितने पेपर आप देखोगे मैक्सिमम यह आया है कोश्चन मद्य पाशाणकाल से कि मुख्य विसेशता क्या है तो इसका मद्य पाशार काल का मुख्य भी सेस्ता है जो ओजार थे वो नोकीले थे और पत्थर के छोटे थे पत्थर के छोटे वो नोकीले ओजार हैं क्या बोलेंगे पत्थर के क्या बोलेंगे पत्थर के छोटे वो नोकीले ओजार हैं नोकीले औजार हैं ठीक है जी ये ध्यान रखिएगा ये कुश्चन आता है और इससे रिलेट करके एक और कुश्चन आएगा पत्थर के छोटे वनोकीले औजार हैं किसमें मद्यपाशाण काल में और इसी और इसी पत्थर के छोटे वनोकीले औजार को क्या बोलते हैं बोला जाएगा, बोला जाएगा, कुश्चन आएगा यहां से, कि जो मन्द पाशाण का अजार है, उनको क्या कहा गया, क्या कहा गया, माइके लिक्स, क्या बोला गया, यह जो पत्थर के छोटे वो नोकीले अजार है, इनको क्या बोला गया, माइके लिक्स, क्या बोला गया, इनको तो question बार बार आता है, कि पत्थर के छोटे नोकीले औजार जो है, ओ, कहां से पाया गया, तो मद्य पाशान काल, या relate करके, wise versa पूछेगा, कि मद्य पाशान काल का औजार कैसा था, तो पत्थर के छोटे और नोकीले औजार थे, कि इनको क्या कहा जाता है, माइकोलिक्स, माइकेलिक्स, ठीक है, ये clear कर लीजेगा, और दूसरा, दूसरा एक question और पुछेगा, एक last question पुछेगा, पूरा मद्य पाशान काल से, कि भीम बेट का गुफा का संबद किस काल से है, क्या पुछेगा, भीम बेट का, भीम बेट का, गुफा, भीम बेट का, गुफा का संबद, भीम बेट का, गुफा का संबद, का संबद किस काल से है, किस काल से है, किस काल से है, ठीक है जी, ये पूछेगा question और पूछता है, किस काल से है, देखो एक है कि क्वेश्चन पूछता है कि भीम बेट का गुफा का संबंद किस काल से है तो ये क्वेश्चन पहुत बार आया पहुत ही बार आया है ठीक है तो जब भी ये क्वेश्चन आएगा आप बोलेगे मद्य पाशाण काल क्या बोलोगे मद्य पाशाण काल गमणाना नहीँ, जब मैं गुफा पढ़ाऊंगा ना, जब मैं गुफा पढ़ाऊंगा तो भीमबेट का क्यों बोला गया है कि मध्य पाशार्ण का है? इसको बारे में बताऊंगा, ठीक है? तो ये चीज आपका मध्य पाशानकाल है, भीमिट का, उफा का संबन मध्य पाशानकाल से, छोटा चेप्टर था, इसको क्लियर कर लिजेगा, इसको याद कर लिजेगा, अब नेक्स्ट्ट जो रहेगा, वो क्या रहेगा, 9 पाशानकाल, उसके बारे में बताएंगे ठीक है धीरे धीरे चल रहा है December तक मैं चाहता हूँ कि Complete आपका होजा Practice Practice अब कोसिस कर रहा हूँ मैं ठीक है देखो मैं Promise नहीं कर रहा हूँ ठीक है Promise नहीं कर रहा हूँ लेकिन मैं अपना 100% दोंगा ठीक है और बीच में कभी बेटा निकल जाता है तो सुरी स्कूल में पढ़ाता हूँ तो बेटा ही बोल देता हूँ ठीक है जी आप भाई बेहनों हो मेरे ठीक है जी उसको थ्वाफिल्टर कर ली जागा Thank you so much जाहिए